किचन में हम सबसे ज़्यादा धनिया पाउडर मसाला का ही यूज़ करते हैं। लगभग ये सारी सब्जियों में हम इसे डालते हैं और बहुत लोग इसे मार्केट से ख़रीद के लाते हैं, लेकिन घर पे बनाना इसे बहुत ही आसान है और घर का बना हुआ शुद्ध भी होता है और टेस्टी भी होता है। तो चलिए इसे हम बनाते हैं, देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। तो धनिया पाउडर मसाला बनाने के लिए हमें चाहिए सूखी साबुत धनिया। यहाँ पर मैंने लिया है लगभग 250 ग्राम के करीब ये सूखी साबुत धनिया। और ये जो धनिया है ये बहुत ज़्यादा सूखे या फिर बहुत पुराने नहीं हैं, थोड़े से हमें इस तरह के ग्रीन कलर के लेने हैं जो हरे होते हैं थोड़े से, तो इसका फ्लेवर अच्छा होता है क्योंकि ये अभी थोड़ा फ्रेश होता है। और जो बहुत ज़्यादा पुराना हो जाता है वो बहुत ही ब्राउन हो जाता है सूख करके, तो उसमें ज़्यादा टेस्ट नहीं रहता है। तो इस तरह का जब भी आप मार्केट से लें तो इस तरह का धनिया लें जो थोड़े से हरे दिखते हों। अब हमें इसे ड्राई रोस्ट करना है, तो धीमी आंच पर हम इसे कढ़ाई में ड्राई रोस्ट कर लेते हैं। तो धीमी आंच पर हम इसे इस तरह से लगातार चलाते रहेंगे ताकि ये एक ही साइड से जले नहीं। धनिया को हमें बहुत ज़्यादा रोस्ट नहीं करना है कि उसे भून करके बिल्कुल लाल नहीं करना है, हल्की सी उसमें खनखनाहट आ जाए ऐसा। तो दो से तीन मिनट तक हम इसे इसी तरह से भून लेंगे। तो तीन मिनट भूनने के बाद इसमें से हल्की सी खुशबू आने लगती है, ये थोड़ा रोस्ट हो जाता है। तो इसके बाद हम इसमें डाल देंगे जीरा। तो मैंने यहाँ पे 50 ग्राम जीरा डाला है और पाँच छः पत्ते आप तेज़ पत्ता डाल दें। तो जीरा को भी हमें बहुत ज़्यादा नहीं भुनना रहता है, तो थोड़ी देर जब धनिया भुन जाए उसके बाद हम जीरा डालते हैं। अब जीरा डालने के बाद इसे हमें डेढ़ से दो मिनट तक और भून लेना है इसी तरह से, लेकिन धीमी ही आंच पर हमें इसे भूनना है। फ्लेम को हाई बिल्कुल भी नहीं करना है। और ये देखिए ये भुन चुका है, तो अभी हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे। तो जब धनिया अच्छी क्वालिटी का होती है तो थोड़ी ही देर में भुनने के बाद इसमें से बहुत ही अच्छी सी खुशबू आने लगती है। ये भुन चुका है तो गैस के फ्लेम को बंद कर दिया है मैंने और इसमें हम डाल देंगे काली मिर्च। तो यहाँ पर मैंने 25 ग्राम के करीब मैंने लिया है ये काली मिर्च। और काली मिर्च को हमें भुनने के बाद गैस के फ्लेम बंद करने के बाद तब हम इसे इसको डालें हैं, क्योंकि इस इसे हमें भुनना नहीं है, बस सिर्फ इसमें गर्माहट आ जाएगी। जो धनिया गर्म है उसके साथ मिक्स होने पर ये गर्म हो जाएगी। अब हमें इसे ऐसे ही रख देना है ताकि ये ठंडा हो जाए। जब ये बिल्कुल ठंडा हो जाएगा तब हम इसे पीसेंगे। आप चाहें तो जीरा, काली मिर्च या तेज़पत्ता नहीं डालें तो भी सिर्फ धनिया से भी आप बना सकते हैं धनिया पाउडर, लेकिन इसमें थोड़ा सा जीरा और तेज़पत्ता डाल देते हैं तो इसका बहुत ही बढ़िया टेस्ट आ जाता है, फ्लेवर आ जाता है सब्जियों में या फिर जिसमें भी आप डालते हैं। तो ये बहुत ही ठंडा हो चुका है, अब हम इसे पीस लेंगे। तो बिल्कुल ये ठंडा हो चुका है तो मिक्सी के जार में हम इसे डालेंगे और इसे हमें बिल्कुल बारीक पीसना है। तो चम्मच से चलाते हुए इसे हम पीस लेते हैं।
तो जितना बारीक हो सके आप इसे पीस लें। ये देखिए मैंने इसे पीस लिया है। आप चाहे तो ऐसे भी यूज़ कर सकते हैं अगर आपने बिल्कुल बारीक पीसा हुआ है तो। नहीं तो मैं इसे छानने वाली हूँ बारीक छन्नी से। तो ये मसाले वाली छन्नी है जो बिल्कुल ही बारीक होती है और इसे हम मसालों को छान लेंगे। इसे बिल्कुल ही बारीक मिल जाता है पाउडर आपको। तो जब धनिया पाउडर बिल्कुल बारीक होगा तो हम जब इसे यूज़ करते हैं किसी भी सब्ज़ी में तो सब्ज़ी जो है वो बिल्कुल स्मूथ ग्रेवी बनती है। तो ये देखिए बिल्कुल बारीक धनिया पाउडर ये बन के रेडी है। आप इसे बहुत दिनों तक स्टोर करके रख सकते हैं। एयर टाइट डब्बे में आप इसे बंद करके रखें। छः महीने से लेके एक साल तक भी आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं, लेकिन ज़्यादा दिनों के लिए ना बनाएं क्योंकि धीरे धीरे इसका फ्लेवर जो है वो कम होता जाता है, क्योंकि ढक्कन बार बार हम लोग खोलते रहते हैं। मैं यह मसाला दो से तीन महीने के लिए ही बनाती हूँ, ख़त्म होने पर वापस बना लेती हूँ। बहुत ही आसान है बनाना इसे। तो आप भी बनाइए, कमेंट करिए, लाइक करिए, शेयर करिए। नमस्कार।